Dosto आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल का जो wifi password होता है वो कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे मैं आपको बताऊं स्टेप बाय स्टेप वैसे आपको करना है। दोस्तों मैं आपको शुरू से लेकर एंड तक बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, तो आपको करना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके comment बॉक्स में वाईफाई लिख देना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसी जेन्युइन रियल ट्रिक्स लेकर आता रहता हूँ, रियल वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको आपके मोबाइल की जो सेटिंग्स है यानी मोबाइल में सेटिंग्स का ऐप है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर वाईफाई का ऑप्शंस दिखेगा, तो यहाँ से तो आप वाईफाई ऑन कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपके मोबाइल का जो आप हॉटस्पॉट चालू करते हैं किसी के लिए, तो वो आप उसका पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको वाईफाई का पासवर्ड चेंज करना है, तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत सिंपल है दोस्तों। यहाँ आप देखेंगे आपको यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप्स के इंटरफेस दिखाई देते हैं दोस्तों। तो यहाँ आपको कुछ नहीं करना होता, यहाँ पे आपको आपकी सिम के जो मोबाइल नंबर्स हैं वो दिखाई देते हैं दोस्तों, तो उन पर तो आपको कुछ करना है नहीं। अब आपको बैक में जाना है, तो यहाँ पे अब इसके बाद में आप देखेंगे कनेक्शंस एंड शेयरिंग का ऑप्शंस दिखा है। दोस्तों किसी किसी में मोबाइल नेटवर्क्स में ये ऑप्शन मिल जाता है जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, किसी किसी में कनेक्शंस एंड शेयरिंग में मिलता है। तो यहाँ पे कनेक्शंस एंड शेयरिंग पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपल सा काम है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पर्सनल हॉटस्पॉट, तो ये आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यदि आपको किसी को वाईफाई देना है यानी वाईफाई देना है तो आप ऑन कर सकते हैं, या फिर आपको आपके हॉटस्पॉट यानी वाईफाई के पासवर्ड चेंज करने हैं तो यहाँ पे हॉटस्पॉट सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने हॉटस्पॉट का नेम भी चेंज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये नेम डाला हुआ है। इसके अलावा आपको पासवर्ड चेंज करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाला डाला हुआ है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पासवर्ड पे, और यहाँ से मैं इसको हटा दूंगा। और हटाने के बाद में यहाँ पे आप और कोई सा पासवर्ड डाल सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ M O N U Monu मैं यहाँ पे डाल देता हूँ दोस्तों। और इसके बाद में वन टू थ्री फोर ये मैं डाल दूंगा, मोनू एक दो तीन चार। और यहाँ पे मैं इस पर ऊपर राइट का साइन दिखेगा उस पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल के अंदर, एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर दोस्तों वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। कुछ भी आप अपने तरीके से वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। आप इस वीडियो का किसी भी तरीके से गलत यूज मत कीजिएगा दोस्तों।